हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक नई और नई भर्ती निकल के आ चुकी है, जो कि NDA group C LDC MTS recruitment 2022। Video शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन हो कि वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। ये भर्ती नेशनल डिफेंस एकेडमी की तरफ से निकल के आ चुकी है। कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, कितनी आयु सीमा लगेगी, कब से ये फॉर्म यानी कि भरा जाएगा, कितनी एज मांगी गई है, सारी कुछ जानकारी इस वीडियो में आप सभी को दी जाएगी। दोस्तों आइए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि NDA की पदों पर भर्ती निकल के आ चुकी है। सिंपल और सिंपल यहाँ पे 10वीं के पास भी कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। कुल पदों के बारे में बात कर लीजिए तो 251 पदों पर भर्ती निकाली गई है। आयु सीमा यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि 18 वर्ष से 27 वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये भर्ती ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है, कैसे डाउनलोड करना होगा, कैसे देखना होगा, वो हम वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहे हैं, वहीं से जाकर आप पूरी जानकारी भी ले पाएंगे। दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म ये भरा जाएगा, जो कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से ये फॉर्म भरा जाएगा। ये तो सरकारी नौकरी होने ही वाली है दोस्तों। इसमें एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम यहाँ पे बिल्कुल भी आपको नहीं होने वाला है, यानी कि एग्ज़ाम यहाँ पे आपका बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए इसमें शुरू करते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में सबसे पहले बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो कि जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे बिल्कुल भी फीस नहीं लगेगी और ओबीसी, एससी, एसटी सभी कैंडिडेट के लिए बिल्कुल भी फीस यहाँ पे नहीं लगने वाली है। यानी कि दोस्तों बिल्कुल भी फीस इसमें नहीं लगेगी, सभी कैंडिडेट के लिए फीस बिल्कुल फ्री है। इंपॉर्टेंट डेट यानी कि ज़रूरी तारीख के बारे में आपको बताएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे 27 दिसंबर 2022 को ये फॉर्म रिलीज कर दिया गया था। इस फॉर्म की एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट यानी कि ये फॉर्म कब से आप भर सकते हैं तो 31 दिसंबर 2022 से ये फॉर्म भरा जाएगा, यानी कि 31 दिसंबर 2022 से इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट के बारे में आपको बताएंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो कि 20 जनवरी 2023 है, यानी कि 20 जनवरी 2023 की इसकी लास्ट डेट है। पेमेंट जमा करने की भी लास्ट तारीख वही है जो कि 20 जनवरी 2023 होने वाली है। दोस्तों एडमिट कार्ड एग्जाम डेट की अभी तक कुछ भी जानकारी नहीं मिली है कि कब तक एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट जारी किया जाएगा, इसकी जानकारी कुछ भी नहीं मिली है। जब भी कुछ भी जानकारी मिल जाएगी तो हम आप सभी को नोटिफिकेशन के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। दोस्तों फीस को कैसे जमा करना होगा तो हम आप सभी को बता दें कि फीस यहाँ पे credit card, debit card, net banking के माध्यम से आप फीस को जमा भी कर सकते हैं। ये भर्ती की आइए एज लिमिट यानी कि इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में बात कर लीजिए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि मिनिमम एज यहाँ पे कम से कम आप 18 साल के हैं यानी कि 18 वर्ष के हैं तब भी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। मैक्सिमम एज यहाँ पे 27 वर्ष आपकी होने वाली है, यानी कि जो कैंडिडेट 18 वर्ष से 27 वर्ष के बीच में है वो भी आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती में एज में छूट कैसे दी जाएगी तो हम आप सभी को ये भी बताएंगे, जो कि गवर्नमेंट की तरफ से छूट भी आपको दी जाएगी। गवर्नमेंट की तरफ से छूट ऐसे दी जाएगी जो कि S C S T candidate को 5 वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल 3 वर्ष का छूट दिया जाएगा। दोस्तों आइए इस भर्ती की टोटल पोस्ट के बारे में बात कर लीजिए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि टोटल पोस्ट है यहाँ पे 251 पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। यहाँ पे टोटल भर्तियां 251 पदों पर निकाली गई हैं। दोस्तों पोस्ट नाम यहाँ पे क्या होने वाला है तो आप देख पा रहे होंगे, जो कि एलडीसी के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है दोस्तों। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो कि 251 पदों पर टोटल भर्तियां निकाली गई हैं। इसमें हम आप सभी को बता दें कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों अभी तक एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे निर्धारित नहीं की गई है कि कितने कितने कैंडिडेट यानी कि कितने क्लास में पास के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। तो सिंपल और सिंपल हम आपको बताएंगे दोस्तों, जो कि इसमें सिंपल और सिंपल 10वीं के पास ही कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों इस भर्ती में अधिक जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिए है, वहीं से जाकर आप पूरी जानकारी भी ले पाएंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। और जहां कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों एक और जानकारी आप सभी को और भी देने वाले हैं, जो कि आप अपने राज्य और जिले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि आप अपने कौन से राज्य और जिले से हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि हम आप सभी के लिए राज्य और जिले से कोई भी भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को सबसे पहले बता सकें। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।